हेलो दोस्तों, Tech Youtuber Avi YouTube channel के ऊपर आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो लेकर आया हूं और इस वीडियो में मैं आपको WhatsApp disappearing message के फीचर के बारे में बताऊंगा कि disappearing message feature क्या है और आप इसे कैसे यूज़ में ला सकते हैं। तो वीडियो के साथ पूरा बने रहें, वीडियो को पूरा ध्यान से देखें। वीडियो को देखने से पहले यदि आपने अपने भाई के channel Tech Youtuber Avi YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल प्रेस करें। बहुत सारे यूज़र को व्हाट्सएप के चैट में एक फीचर देखने को मिलता है, डिसअपीयरिंग मैसेज। ये फीचर क्या है आपको सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप समझाता हूं। जब कभी भी दोस्तों आप किसी दूसरे यूज़र के साथ चैट कर रहे होते हैं और आप चाहते हैं कि वो चैट मैं डिलीट कर दूं और ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड सारा डिलीट हो जाए, आप दोस्तों डिलीट के बटन पे क्लिक करते हैं और मैसेज को डिलीट फॉर एवरीवन करते हैं, परंतु दो से तीन दिन बाद ये डिलीट फॉर एवरीवन का फीचर हट जाता है और सिर्फ आता है डिलीट, यानी उस बंदे के व्हाट्सएप में जो ये मैसेज होते हैं वो सेव हो जाते हैं। तो अब आप चाहते हैं कि ऑटोमेटिकली ये मैसेज उसके मोबाइल से भी हट जाएं, डिलीट हो जाएं। मैं एक टाइम फिक्स करके रखूं तो दोस्तों ये फीचर है कि आपको सबसे पहले जिस बंदे के साथ चैट करनी है उसके सबसे पहले नंबर को ओके करना है। फिर नंबर को ओके करने के बाद आपको एक मैसेज का फीचर देखने को मिलेगा, डिसअपीयरिंग मैसेज ऑफ होगा, आपको इसे ऑन करके 24 घंटे 7 दिन या 90 दिन कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं दूसरे चैट में चले जाता हूं, वहां पर जैसे मैं क्लिक करूंगा तो यहां पर भी देखिए डिसअपीयरिंग मैसेज का जो फीचर है वो आ चुका है। यानी देखो अभी मैं दूसरे मोबाइल से मैसेज कर रहा था तो यहां पर जो डिसअपीयरिंग का फीचर है वो ऑटोमेटिकली इनेबल हो गया और यहां पर बोल भी रहा है कि जो चैट है वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगी, इसलिए आपके मोबाइल में ये फीचर इनेबल हो चुका है। जो दूसरा बंदा है उस बंदे ने भी डिसअपीयरिंग मैसेज ऑन कर दिया है। तो यानी दोस्तों इसका फ़ायदा ये है कि चैट अपने आप उस मोबाइल से भी और आपके मोबाइल से भी ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगी 24 घंटे के बाद। इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you दोस्तों।